कल के दिन स्पेशल ट्रेडिंग सेशन है। कल के दिन बैंक निफ्टी nifty50 के अंदर कैसे ट्रेड करना है, तो देखिए कल के दिन दो सेशन के अंदर ट्रेड होगा। पहला सेशन होगा 9:15 से लेकर के 9:55 तक और दूसरा सेशन जो होगा 11:30 से लेकर के 12:30 बजे तक। अब आप लोगों को किस तरीके से बैंक निफ्टी nifty50 के अंदर कॉल और पुट की एंट्री बनाना है, बिल्कुल ध्यान से सुन लेना। सबसे पहले जान लेते हैं ये जो स्पेशल ट्रेडिंग सेशन है ये आखिर है क्या। देखिए ये, ये चीज़ है जैसे कि कोई TECHNICAL इशू आ जाती है तो उसकी जो है टेस्टिंग किया जाता है कहीं और। जैसे कि आप मान के चलिए आपका ब्रांच कहाँ पर है, पंजाब के अंदर है, और अगर वहाँ पर कोई इशू आ जाती है तो उस ब्रांच को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा कहाँ पर, हरियाणा के अंदर। समझ गए आप लोग मेरी बातों को। तो जो ये स्पेशल ट्रेडिंग सेशन होता है वो इसी टेस्टिंग करने के लिए ही होता है। इसको दो सेशन के अंदर बांटा गया है। पहला सेशन होगा 9:15 से लेकर के 9:55 तक और दूसरा जो सेशन होगा वो होगा 11:30 से लेकर के 12:30 बजे तक। अब आप लोगों को इस दौरान किस तरीके से ट्रेड करना है तो बिल्कुल ध्यान से देख लेना। तो पहले आप लोगों को मैं कह देना चाहता हूँ, जो मैंने कल यहाँ पर लेवल दिया था आप लोग देख सकते हैं बैंक निफ्टी का चार्ट है और यहाँ पर जो टाइम फ्रेम लगा हुआ है 5 मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर आप लोगों को दो लेवल दिया था। पहला लेवल दिया था ये अपसाइड का, जो कि लेवल था 47,912 का। नीचे की तरफ मैंने लेवल दिया था 47,381 का, आप लोग देख सकते हैं। और आज के दिन देख सकते हैं इसी लेवल के ऊपर जो है क्लोजिंग दिया है, जो कि लेवल है 47,912 का लेवल है। ठीक है, अब आप लोगों को यहाँ पर किस तरीके से कल के दिन ट्रेड प्लान करना है तो ध्यान से सुन लेना। पहले ये जान लेते हैं गैप अप पर एंट्री कैसे लेना है, गैप डाउन पर एंट्री कैसे लेना है और फ्लैट ओपनिंग पर एंट्री कैसे लेना है, कहाँ पर कॉल बाय करना है, कहाँ पर पुट बाय करना है और कहाँ पर ट्रेड को अवॉइड करना है। सभी चीज़ों को जानने के लिए आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहें। अगर आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना और साथ ही साथ दोस्तों में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अब चलिए बिना देरी करते हुए हम शनिवार का ट्रेड प्लान कर लेते हैं। अब आप लोग लेवल को बिल्कुल ध्यान से देख लेना। अब मान लो कि अगर कल के दिन बैंक निफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है, जो कि लेवल है 48,304 का, अगर इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो यहाँ पर कॉल की एंट्री कैसे बनेगा। पहला कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जो पहला 5 मिनट का कैंडल होगा यानी कि बुलिश कैंडल होगा, और जो नेक्स्ट कैंडल बनेगा 5 मिनट का, जब इसके हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है और इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाई कर सकते हैं। और टारगेट यहाँ पर ज़्यादा लंबा नहीं रखना है, सिर्फ 100 से लेकर के 150 टारगेट के लिए आप लोग ईजिली जा सकते हैं। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिटेस्ट करने आती है और ये जो पहले का हाई होगा अगेन इस हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाई कर सकते हैं और टारगेट यहाँ पर सिर्फ 80 से लेकर के 120 तक का रह सकता है। तीसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद फर्स्ट सेशन के अंदर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और नेक्स्ट सेशन के अंदर जिस साइड भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन कर देती है, आप लोग यहाँ पर अपना ट्रेड को प्लान कर सकते हैं। अब मान लो कि अगर कल के दिन बैंक निफ्टी यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा, फ्लैट खुलने के बाद यहाँ पर कंडीशन समझ लें। जो पहला पंद्रह मिनट का कैंडल होगा वो चाहे यहाँ पर बियरिश कैंडल हो, वो चाहे यहाँ पर बुलिश कैंडल हो। एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पर जो पहला कैंडल होगा बुलिश कैंडल होगा पंद्रह मिनट का, जो नेक्स्ट कैंडल बनेगा जब इसके हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है, उसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाई कर सकते हैं और टारगेट यहाँ पर एटी से लेकर के वन ट्वेंटी तक का रह सकता है। अब मान लो कि अगर कल के दिन बैंक निफ्टी इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है, जो कि लेवल आप लोगों के सामने है सैंतालीस हज़ार आठ सौ उनहत्तर का लेवल है, अगर इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुलती है तो यहाँ पर पुट की एंट्री कैसे लेना है। गैप डाउन खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिटेस्ट करने आती है और ये जो पहले का लो होगा अगेन इस लो को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देगी, तब आप लोग यहाँ पर से पुट बाई कर सकते हैं और टारगेट यहाँ पर हंड्रेड से लेकर के वन फिफ्टी तक का रह सकता है। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप डाउन खुलने के बाद जो पहला पाँच मिनट का कैंडल होगा यानी कि बियरिश कैंडल होगा, जब नेक्स्ट कैंडल इसके लो को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देगी और इसके लो के नीचे क्लोजिंग दे देती है, तब आप लोग यहाँ पर से पुट बाय कर सकते हैं और टारगेट यहाँ पर सिर्फ रह सकता है सेवेंटी से लेकर के वन फिफ्टी तक का रह सकता है। ध्यान में रखना, अगर कल के दिन bank Nifty gap up opening ले लेती है, फ्लैट ले लेती है या तो फिर गैप डाउन ओपनिंग ले लेती है और उसके बाद नेक्स्ट सेशन के अंदर अगर ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन नहीं करती है तो आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी कॉलर पुट के चक्कर में नहीं पड़ना है, नहीं तो आप लोगों का यहाँ पर बहुत ही बड़ा लॉस हो सकता है। अब आप लोगों के सामने nifty50 का चार्ट है और जैसा कि मैंने कल के एनालिसिस वीडियो के अंदर कहा था वैसे मार्केट के अंदर आज के दिन कामकाज हुआ है या फिर नहीं हुआ है। आप लोग देख सकते हैं इसी लेवल से क्या लिया गया, सपोर्ट लिया गया और साइडवेज के अंदर पूरा का पूरा दिन रह गई आज के दिन nifty50। अब आप लोगों को कल किस तरीके से nifty50 के अंदर कामकाज करना है, लेवल को बिल्कुल ध्यान से देख लेना। अब मान लो कि अगर कल के दिन nifty50 इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है, जो कि लेवल है बाईस हज़ार पाँच सौ अड़तालीस का, तो यहाँ पर कॉल की एंट्री कैसे बनेगा। गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जो पहला 15 मिनट का कैंडल होगा यानी कि बुलिश कैंडल होगा, जब नेक्स्ट कैंडल इसके हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है और इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाई कर सकते हैं और टारगेट यहाँ पर 40 से लेकर के 80 पॉइंट तक का रह सकता है। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिटेस्ट करने आती है और ये जो पहले का हाई होगा अगेन इस हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाई कर सकते हैं और टारगेट यहाँ पर आप लोगों को ज़्यादा लंबा नहीं रखना है, सिर्फ थर्टी से लेकर के सिक्सटी पॉइंट तक का टारगेट रह सकता है।
अब मान लो कि अगर कल के दिन nifty50 यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा, अगर यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है और फर्स्ट सेशन के अंदर यहाँ पर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और नेक्स्ट सेशन के अंदर जिस साइड भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन कर देती है, आप लोग यहाँ पर अपना ट्रेड को प्लान कर सकते हैं। अब मान लो कि अगर कल के दिन nifty50 इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है, जो कि लेवल है 22,332 का, अगर इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुलती है तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर पुट की एंट्री कैसे लेना है। गैप डाउन खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिटेस्ट करने आती है और ये जो पहले का लो होगा अगेन इस लो को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देगी, तब आप लोग यहाँ पर से पुट बाय कर सकते हैं और टारगेट यहाँ पर फोर्टी से लेकर के नाइन्टी पॉइंट तक का रह सकता है। तो आशा करता हूँ सारे लेवल आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।